Okay so hello and welcome guys, welcome back to Omnibulls. This is Hardeep Malik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं तीन ऐसे नए stocks के बारे में जो अभी इस वक्त ब्रेकआउट लेवल पे हैं। तो अभी उससे पहले हम एक बार देख लेते हैं कि पिछले तीन stocks जो हमने रेकमेंड किए थे वो किस तरीके से परफॉर्म किए हैं, और अगर आपको भी ये जानना है कि डे टू डे बेसिस पे वो कैसे परफॉर्म करते हैं या फिर और कुछ नए stocks जो मैं यहाँ पे वीडियो में नहीं डालता हूँ, उसके लिए आप Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा Omnibulls Telegram चैनल, मैं लिंक यहाँ पे कमेंट में डाल दूँगा, आप उस पर जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी हमारा अराउंड सिक्स हंड्रेड कुछ मेम्बर्स हो गए हैं, तो धीरे धीरे हम ग्रो कर रहे हैं, थाउजेंड के पास भी हम रीच करेंगे धीरे धीरे। तो लेट्स सी. तो हमने लास्ट टाइम ओवेबल फूड्स डिस्कस किया था। ओवेबल फूड्स का अगर आप यहाँ पे चार्ट देखोगे तो मैंने आपको यहाँ पे स्ट्रिक्टली बताया था कि 220 का लेवल जब ये ब्रेक करेगा तो हम इसको लेंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे कि इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो ही 220 है, तो 220 का लेवल इसने कभी ब्रेक नहीं किया है। और गाइस इन ऐसे charts पे आप ऐसा कर सकते हो कि 220.10 का आप स्टॉप लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो एंट्री करने के लिए। तो जैसे वो ट्रिगर होएगा तभी आपकी एंट्री हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे कि 220 का लेवल कभी ब्रेक करा ही नहीं यहाँ पे, तो आप इसको अभी भी स्टिल इसको वॉच लिस्ट में रख सकते हो। लेकिन इस बार जो है स्टॉप लॉस थोड़ा सा आप यहाँ पे नीचे रखिएगा 195 के अराउंड का, एंड 220 जैसे ही ब्रेक करेगा 220.10 अगर ये ट्रेड कर रहा है तो आप इसको बाय कर लीजिएगा with a target of 250 something. तो हमारा ओवेबल फूड्स जो था इसके अंदर हमें एंट्री मिली ही नहीं थी। तो नेक्स्ट स्टॉक हम देख लेते हैं, पीसीसीएल था। तो पीसीसीएल हमने यहाँ पे कहीं 270 के अराउंड ये चल रहा था। तो उसके बाद देखोगे आप ऊपर गया था, मैंने ये भी बताया था कि यहाँ से रिवर्सल हुआ है, तो एक बार ऊपर जाके नीचे आके वापस से फिर ये एक यहाँ पे स्पाइक देगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्टॉप लॉस हमारा कभी हिट करा भी नहीं, एंड एक बार नीचे के लिए अगर आपने वेट करा होगा तो 270 75 के अराउंड इसमें एंट्री मिली होगी। और आप यहाँ पे देख सकते हो कितना अच्छे से ये शूटअप यहाँ पे किया है, मोर देन twenty twenty two percent return इसने दिया है विद इन वन वीक। तो वैसे तो दो दिन के अंदर ही काम हुआ है, पर लेकिन यहाँ पे दो तीन दिन आपको इंतज़ार भी करना रहा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे डिसेंट रिटर्न है। मेरे को भी इसमें अराउंड 3.4 लैक्स का प्रॉफिट ये दिखा रहा था, बट मैंने अभी बुक नहीं किया है। मैं सोच रहा हूँ थोड़ा ऊपर के लिए इसको टारगेट करूँ एंड मिनिमम 10 लाख तो इसके अंदर बनना ही चाहिए, तभी मैं इसको बुक करूँगा। और नेक्स्ट हम देख लेते हैं टुनवल ई मोटर्स, मैंने आपको बताया था। तो ये भी उस टाइम पे यहाँ पे रिवर्सल हो रहा था कंपनी के अंदर, तो फिर वो भी मैंने बताया था कि हाँ ऊपर जाके थोड़ा सा नीचे आके फिर से ये वापस ऊपर जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 57.10 का इसका हाई है। और आप मानोगे नहीं, मैं सुबह जैसे 9:16 पे इस दिन निकाल रहा था तो 57 पे वो मेरा निकला। मैंने 56.5 पे ऑर्डर रखा था, तो इतनी जल्दी ये स्पाइक ऊपर आई तो 57 पे दे के फिर ये वापस अब नीचे आ गया। तो इसके अंदर भी हमारा 2.2 लैक्स का प्रॉफिट हुआ था, मैंने आपको Telegram चैनल पर डाला भी है। तो देखते हैं अभी इसके अंदर ये वापस अगर 50 के नीचे आता है तो मैं इसके अंदर उन 2 लैक्स का ख़रीद के उसको बस मैं छोड़ दूंगा कि अभी अगर 100 जाए 200 जाए कभी, या फिर वापस ज़ीरो भी हो जाए तो मेरे को उससे कुछ खास फ़र्क पड़ता नहीं है, तो क्योंकि वो एक रिस्क फ्री कैपिटल है।
तो अगर आप प्रॉफिट्स पर रिस्क लोगे तो आपको डेफिनेटली उसके अंदर पैसा बनेगा। तो हमने तीन stocks देखे थे, दो ने काफ़ी अच्छा हमें यहाँ पे दस दस पंद्रह परसेंट के ऊपर, मतलब बीस परसेंट के ऊपर रिटर्न दिया है दोनों stocks ने, एंड ओवरऑल फूड्स में हमें एंट्री ही नहीं मिली। तो आज हम एक नए stocks देख लेते हैं कि कौन सा हम अब बाई कर सकते हैं। तो पहली कंपनी आ जाती है डैनलो टेक। तो गाइस अभी अगर आपने omnibulls का Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए एंड इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी मेरी नई वीडियो आती है तो आपके पास डेफिनेटली जल्दी पहुंच जाएगी। तो अभी इसका डैनलो टेक का क्या है कि मार्केट कैप इस सेवन हंड्रेड सी आर की है। स्टॉक का पी जो है अभी बत्तीस के अराउंड चल रहा है, लेकिन R O E R O C काफ़ी अच्छा है, मतलब फोर्टीज़ के अराउंड इसका ये चल रहा है। तो अभी अगर आप देखोगे कि रिसेंटली थोड़ा कंसोलिडेशन के बाद ये नीचे गिरा है, एक नीचे फेक ब्रेकआउट देके अब ऊपर की तरफ आ सकता है। हम चार्ट पे देखेंगे इसका। बस एक इसके अंदर ये चीज़ है कि twelve times the book value चल रही है, बट कंपनी अगर अच्छी हो तो बुक वैल्यू का इतना कोई रोल होता नहीं है। बाकी यहाँ पे काफ़ी अच्छे इसके प्रॉज एंड प्रॉज हैं एंड कॉन्स तो कोई खास है नहीं। सेवेंटी एट का एवरेज पी है तो है स्कोप इसके पास जाने के लिए ऊपर। तो प्रमोटर ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, पहले फिफ्टी परसेंट थी अब सिक्सटीज़ के लेवल पे आ गई है। तो इसके अंदर हम देख लेते हैं एक बार डैनलो टेक का चार्ट कैसे है। मैं चार्ट पे ज़्यादा फोकस करूँगा गाइज इस पर और ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, एक सेकंड ऑल्ट और तो तो यहाँ पे एक बेस फॉर्मेशन था, यहाँ पे नीचे की तरफ आ गया। लेकिन यहाँ पे गाइस मेरे को स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा दिख रहा है यहाँ पे इसके लिए। स्टॉप लॉस जो है थर्टीन थर्टी का आप मान के इसको ट्रेड कर सकते हो। फोर्टीन सेवेंटी, फोर्टीन एट्टी के ऊपर अगर ये मंडे के सेशन में निकलता है, अगर गैप अप खुलता है तो हम वेट करेंगे, लेकिन अगर फ्लैट ओपनिंग के बाद फोर्टीन एट्टी का लेवल ये ब्रेक करता है तो इसको डेफिनेटली बाय कर सकते हो आप थर्टीन थर्टी के स्टॉप लॉस के साथ। अगर इसका चार्ट इस टाइप से देखोगे तो हो सकता है कि ये मूवमेंट काफ़ी फास्ट कर दे एक बारी। यहाँ पे जो ये प्रीवियस इसका सपोर्ट था यानी कि सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास तक, इस लेवल तक ये डेफिनेटली जा सकता है। तो वन इस टू वन इसमें काफ़ी जल्दी मिल सकता है, तो डाउनलोड टेक आप इसको माइंड में रख सकते हो। सेकंड कंपनी है मेसन इंफ्राटेक। मेसन इंफ्राटेक अभी देखोगे तीन सौ करोड़ की कंपनी, ज़्यादा बड़ी कंपनी नहीं है। इसके अंदर ज़्यादा अभी देखोगे R O E R O C कुछ है नहीं। हम इसको चार्ट से ही देख लेते हैं, इसके अंदर कुछ फंडामेंटली अभी डेवलप हुआ नहीं है। तो लेकिन मेरे को इसका चार्ट काफ़ी अच्छा लग रहा था गाइस। आप अगर आप देखोगे वैसे लगेगा कि हाँ काफ़ी अच्छी रैली कर चुका है ये, सौ वौ के अराउंड से नब्बे से ये ऑलरेडी जाके नीचे आ चुका है। लेकिन ये क्लासिक इस तरीके का प्राइस एक्शन जो पैटर्न बनता है इस तरीके से, तो ये क्लासिक वो पैटर्न बन रहा है। हो सकता है कि मंडे को एक गैप अप खुल जाए जिस हिसाब से बाइंग आई है, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट भी लगा है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि अपर सर्किट के बाद भी एक बार ऊपर मान लीजिए खुल गया तो एक बार नीचे फिल देने के लिए आता है, या फिर गैप डाउन भी खुल जाए। अगर गैप डाउन खुल जाता है तो हम वन एट्टी के अबव इसको बाय करेंगे। अगर मान लीजिए वन एट्टी फाइव या नाइन्टी के अराउंड खुलता है तो फिर एक बार वेट करेंगे कि हमें ये वन सेवेंटी के अराउंड फिल दे दे, एंड उसके बाद हम इसको होल्ड करके रख सकते हैं। थोड़ा सा बस यहाँ पे एसएल की अगर आपको दिक्कत आ सकती है कि थोड़ा सा बड़ा देखो डेफिनेटली इसके अंदर रहेगा, आपको ये रिस्क लेना पड़ेगा। अगर आपके रिस्क एपेटाइट में सूट करता है कि मान लीजिए चालीस या पचास रुपए का SL with the lot size, क्योंकि ये एसएमई का स्टॉक है, अगर वो लॉट साइज़ आपके रिस्क एपेटाइट में फिट बैठता है तभी आप इसको लीजिए, वरना इसको नी-, थोड़ा नीचे आने दीजिए वन फिफ्टी सिक्सटी के अराउंड। तो चार्ट मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है, वैसे आना नहीं चाहिए, अगर चार्ट इतना अच्छा है तो वन फिफ्टी के अराउंड ये डेफिनेटली नहीं आना चाहिए, इसको यहाँ से निकल जाना चाहिए और दो सौ दो सौ के आसपास या मतलब दो सौ तीस के आसपास तब जाके रुकना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसका one is to one projection लोगे ऊपर की तरफ तो पचास रुपये यहाँ से टारगेट मिनिमम मिल रहा है टू ट्वेंटी का, ये डेफिनेटली जा सकता है। तो अभी लास्ट देख लेते हैं D F P L Dindigul farm project, last stock हमारा है, ये टू फोर्टी फोर करोड़ की कंपनी है, तो R O C E one thirty two percent है। पता नहीं देखो नए stocks हैं, इनमें आपको fundamental और इन सबसे कुछ ज़्यादा अच्छा मिलेगा नहीं, पर इसमें भी आ, मैं बेसिकली चार्ट पे ही बेट कर रहा हूँ क्योंकि एस एम ई स्टॉक है। तो आप देखोगे यहाँ से एक बार ऊपर गया, फिर एक बार नीचे गया, फिर वापस सही है, इस तरीके से बेस फॉर्मेशन कर रहा है। लेकिन अब ये ज़्यादा नीचे नहीं जा पा रहा है क्योंकि यहाँ से जो ये वाली कैंडल बन गई थी इसके बाद थोड़ा मेरा कन्विक्शन इसके अंदर आ गया है। लेकिन हम बाय थोड़ा अच्छे लेवल पे ही करेंगे। एक सौ पाँच के ऊपर गाइज आप इसको बाय कीजिएगा, उससे पहले अभी सौ वो के बाद इसको घूमने दो, नीचे जाता है तो जाने दो। वन हंड्रेड एंड फाइव के ऊपर हम इसको बाय करेंगे विद अ स्टॉप लॉस ऑफ ये जो लो है कितने का, ये अराउंड नाइन्टी टू नाइन्टी थ्री आप मान सकते हो इसको। तो जो भी ये लो है इसके लो के साथ स्टॉप लॉस रहेगा, तो दस से बारह परसेंट का स्टॉप लॉस है, लेकिन यहाँ पे पाने को काफ़ी अच्छा है, मतलब वन फोर्टी का टारगेट आप यहाँ पे ऑल टाइम हाई के लिए देख सकते हो। तो गाइस तीन हमारे ये stocks हैं, डिंडीगुल फार्म प्रोजेक्ट्स और डैनलोटेक एंड मेसन इंफ्रा, इन तीन पे हम आने वाले हफ्ते में नज़र रखेंगे। और बाकी जो पुराने वाले हमारे stocks हैं वो काफ़ी अच्छा रिटर्न इन्होंने दिया है। एंड अगर आप भी ये रिटर्न्स और डे टू डे अपडेट्स चाहते हो तो definitely join Omnibulls Telegram channel. So that's all for today guys, and video अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।